नमस्कार दोस्तों, मैं उदित गुप्ता आपका स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel online study point पर। दोस्तों, आप लोगों की काफ़ी डिमांड थी, हज़ारों लोग मेल किए थे, कमेंट किए थे, सर कंपनी और CEO जो हैं भारत में जितनी भी इंपॉर्टेंट कंपनियां हैं या फिर जो इंटरनेशनल लेवल पर जो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां हैं उनके जो वर्तमान में प्रमुख हैं या फिर जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में, उससे रिलेटेड एक वीडियो बनाइए। इस वीडियो में मैं आपको दोस्तों पूरा कंप्लीट बताऊंगा उसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, उसका मुख्यालय कहाँ पर है, सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आपकी ये, जो आपका एग्जाम होने वाला है, चाहे वो एसएससी जीडी के एग्जाम आने वाला हो, चाहे फिर वो कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, जैसे कि आपका एसएससी जीडी हो गया, लेखपाल का एग्जाम हो गया, रेलवे एग्जाम हो गया, यानी कि आर्मी एग्जाम हो गया, एमपी पटवारी, यूपीएसआई, हर एग्जाम में ये टॉपिक आप देखेंगे कि यहाँ से आपको दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। तो आप इस टॉपिक को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ से आपको एक से दो क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो आप समझिए ये मात्र पंद्रह से बीस मिनट में आपके मैं पूरे कंप्लीट gk करा दूंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा साथियों, आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और प्यारे साथियों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और घंटी जो है उसको ज़रूर दबा दीजिएगा। और दोस्तों देखिए, पूरी टीम इसमें हमारी मेहनत करती है, तो आपका एक मनोबल, आपका एक लाइक जो है और एक शेयर हमें बहुत मोटिवेट करता है। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा। इस वीडियो का टारगेट लाइक रखते हैं दस हज़ार का, उम्मीद करता हूँ आप लोग ज़रूर पूरा करेंगे, ठीक है। और शेयर कर दीजिए प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ, जितने भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, इसका पीडीएफ फाइल आपको हमारे जो गूगल प्ले स्टोर पर Online Study Point को जो एप्लीकेशन है उसको आप सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं, उसका वहाँ पर सारा पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ज़्यादा टाइम लूँगा तो आप लोग कमेंट कर लेंगे सर आप बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं, बहुत बोलते हैं, ठीक है। चलिए सॉरी दोस्तों अगर ज़्यादा आपको लग रहा है तो। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, बहुत महत्वपूर्ण है। एप्पल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? एप्पल कंपनी के जो वर्तमान में CEO साथी वो है टिम कुक। कौन है? टिम कुक CEO, यानी कि CEO को फुल फॉर्म क्या होता है? Chief executive officer. देख लेते हैं, देखिए टिम कुक कुक ये है, टिम कुक जो है वर्तमान में CEO है एप्पल कंपनी के। एप्पल कंपनी की स्थापना कब हुई थी साथियों? एक अप्रैल 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। देखिए एप्पल कंपनी का लोगो है, आप सबको पता है, ठीक है। इसका फाउंडर कौन थे? स्टीव जॉब्स इसके फाउंडर थे, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों कैलिफोर्निया में, यूएस के अंदर है, ठीक है। और टिम कुक जो है वर्तमान में CEO, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है साथियों। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है साथियों? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। सत्या नडेला जी हैं जो दोस्तों वर्तमान में ये हैं माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। तो ये ऑप्शन भी आपको बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सत्या नडेला, ठीक है। फोटो में देखते हैं सत्या नडेला जो कि भारतीय मूल के हैं, अपने भारत वालों के लिए बहुत गर्व की बात है। कितने बड़े कंपनी में जो है विदेशों में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में अध्यक्ष हैं ये, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट के बारे में। ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का लोगो है साथियों। इसकी स्थापना कब हुई थी ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा आता है। चार अप्रैल चार अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी फाइव इसकी स्थापना हुई थी। इसके फाउंडर कौन थे? तो बिल गेट्स और पॉल एलन। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। हेडक्वार्टर याद रखेंगे कहाँ पर है, वॉशिंगटन डीसी यूएस के अंदर है। कई बार पूछा गया है। इसके जो चेयरमैन और CEO हैं मैंने बताया सत्या नडेला जी हैं, ठीक है साथियों। तो माइक्रोसॉफ्ट के बारे में इतनी जानकारी आपको साथियों याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है देखिए दोस्तों, एडोब कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? एडोब कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? इसका राइट आंसर हो जाएगा शांतनु नारायण जो है वर्तमान में एडोब कंपनी के CEO हैं। तो ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डिटेल जरूर आप याद रखिएगा, ये हैं शांतनु नारायण। देखिए दोस्तों एडोब की बात करें तो ये जो है इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी। फाउंडर इसके थे जॉन चार्लिस, ठीक है, जॉन वार्नॉक और चार्लेस जो है, क्या ये बड़ा टफ नाम है दोस्तों, मुझे आ नहीं रहा है। तो ये हैं दोस्तों वर्तमान में जो है एडोब कंपनी के फाउंडर हैं। और वर्तमान करें बात करें अगर की पीपुल की तो शांतनु नारायण इसके वर्तमान में चेयरमैन और CEO हैं एडोब कंपनी के। मेरी इंग्लिश थोड़ी कमज़ोर है इसलिए साथियों प्लीज़ माफ़ करिएगा, ठीक है। चलिए, स्थापना कब हुई थी? दिसंबर उन्नीस सौ बयासी में। हम लोग हिंदी वाले हैं, हमको तो अपनी मातृभाषा पर गर्व है साथियों। अगर आपको भी लगता है कि हमको हिंदी बोलने पर गर्व है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कोका कोला कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? CEO की बात हो रही कोका कोला कंपनी, आप लोग कोका कोला तो पीते होंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा जेम्स क्विंसी, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, आपको पता चल गया होगा इसके CEO कौन है, जेम्स क्विंसी है, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। फोटो में आप देखिए इन अंग्रेज इन जेम्स क्विंसी भाई साहब को, ठीक है। देखिए यहाँ पर कोका कोला की बात करें तो उनतीस जनवरी अठारह सौ बानवे इसकी स्थापना हुई थी। ये कोका कोला का लोगो है। इसके जो फाउंडर थे वो थे जॉन स्टिथ और एसा ग्रिक्स, ठीक है, ये याद रखेंगे। जॉर्जिया यूएस के अंदर, अटलांटा के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। जेम्स क्विंसी जो है वर्तमान में इसके चेयरमैन और CEO हैं साथियों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। अगला क्वेश्चन है Tata Sons, Tata Sons company के जो हैं वर्तमान में CEO कौन है? टाटा सन्स कंपनी के वर्तमान में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एन चंद्रशेखरन है साथियों, टाटा कंपनी के वर्तमान में CEO। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है साथियों। चलिए देखते हैं, ये है टाटा कंपनी के वर्तमान में CEO एन चंद्रशेखरन। देखिए दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी इस कंपनी की? बहुत पुरानी कंपनी और टाटा कंपनी का जो योगदान है देश में बहुत बड़ा है। तो ये है अठारह सौ अड़सठ में फाउंडर थे जमशेद जी टाटा जी, जो कि एक बहुत महान व्यक्ति थे। और ये देखिए इसका लोगो है टाटा कंपनी का, आप सबको पता है अपने देश की बहुत अच्छी कंपनी है टाटा कंपनी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र के अंदर स्थित है।
नटराजन चंद्रशेखरन जो है वर्तमान में इसके चेयरमैन है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, आपको याद रखना है। और देखिए, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा साथियों, प्लीज़ लाइक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा साथियों। सब्सक्राइब करके जो है घंटी आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपके एग्जाम में ऐसी ही वीडियोज़ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए, ओला कैब, ओला कैब के वर्तमान में CEO कौन है? ओला कैब के वर्तमान में CEO भाविश अग्रवाल। जो ओला कंपनी है, कैब कंपनी है, आप लोग पता होगा, जो बड़े शहरों में ये जो सर्विस देती है, टैक्सी की सर्विस देती है, आप लोग यूज भी किए होंगे ओला को, ठीक है। चलिए, तो ये देखिए भाविश अग्रवाल का फोटो देख सकते हैं, ये ओला कंपनी के वर्तमान में CEO, ठीक है। देखिए दोस्तों, ओला कैब की बात करें तो 3 दिसंबर 2010 में इसकी स्थापना हुई थी, 10 साल पहले इसकी स्थापना हुई थी। भाविश अग्रवाल और अंकित भाटी जो इसके फाउंडर हैं, ये दोनों जो है बहुत युवा हैं और बहुत बड़े जो है बिजनेसमैन हैं। तो ये लोगों ने जो बहुत बड़ी कंपनी खड़ी कर ली है। हेडक्वार्टर की बात करें तो बेंगलुरु के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और यहाँ के जो वर्तमान में देखिए ओला कंपनी के CEO वो है भाविश अग्रवाल ही वर्तमान में CEO हैं। ओला कंपनी का ये लोगो है। तो साथियों, मैंने पूरा प्रयास किया है कि आपको लोगों के साथ, फोटो के साथ एक एक चीज़ जो है कलरफुल आपको याद दिलाने में जो है सहायक हो सके। पूरी मेहनत की गई है हमारी टीम द्वारा, हमने पूरा इसको तैयार किया है, ठीक है। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। आईटीसी, आईटीसी कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? आईटीसी कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? इसका राइट आंसर हो जाएगा योगेश चंद्र देवेश्वर, ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आईटीसी के वर्तमान में CEO हैं, फोटो देख सकते हैं आप, ये हैं योगेश चंद्र देवेश्वर आईटीसी के वर्तमान में CEO. देखिए दोस्तों, आईटीसी की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अगस्त 1910 में इसकी स्थापना हुई थी। ये है लोगो, आप देख सकते हैं आईटीसी का। और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर इसका हेडक्वार्टर है साथियों। कहाँ पर? कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक है। तो आईटीसी कंपनी के बारे में अपन ने ये देख लिया। ऊबर कैब कंपनी के जो है वर्तमान में CEO कौन है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है ऊबर कैब कंपनी के वर्तमान में? तो ऊबर की बात करें दोस्तों, ये भी एक टैक्सी कंपनी है, आपको पता होगा। इसके वर्तमान में CEO है दारा खोस, दारा खोसरोशाही जो हैं, खोसरोशाही, ये वर्तमान में CEO हैं ऊबर कैब कंपनी के, ठीक है। ये देखिए आप फोटो में दारा खोसरोशाही को, ठीक है। अगर बात करें इस कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, मार्च 2009 के अंदर हुई थी। एग्जाम में पूछा जाता है ऊबर की स्थापना कब हुई थी और इसके फाउंडर कौन थे, तो ये थे गैरेट कैंप और ट्रेविस कैलेनिक, ठीक है। और हेडक्वार्टर है सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएस के अंदर, कैलिफोर्निया यूएस के अंदर। दारा खोसरोशाही CEO हैं वर्तमान में ऊबर कंपनी के, टैक्सी कंपनी है। एयर इंडिया के कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? एयर इंडिया कंपनी आपको पता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा इसका प्रदीप सिंह खरोला जो है वर्तमान में एयर इंडिया कंपनी के CEO हैं। फोटो देखिए आप प्रदीप सिंह खरोला की, ये है प्रदीप सिंह खरोला, ठीक है। देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी एयर इंडिया की? 15 अक्टूबर 1932 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। ये है एयर इंडिया का लोगो प्यारे साथियों। हेडक्वार्टर की बात करूँ तो दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और फाउंडर है थे जे आर डी टाटा जी जो है थे इसके फाउंडर थे, ठीक है, एयर इंडिया कंपनी के। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, पेप्सिको कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? पेप्सिको कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रेमन, रेमन लगुआर्ता जो है वर्तमान में इसके CEO हैं। कौन है? रेमन लगुआर्टा ये इसके वर्तमान में CEO हैं। फोटो आप देख सकते हैं, ये है रेमन लगुआर्ता, ठीक है। देखिए फाउंडर की बात करें तो ये अट्ठाईस अगस्त अठारह सौ अंठानवे में इसकी स्थापना हुई थी। फाउंडर थे सैले ब्राढ़म, ठीक है, सैले ब्रांधम थे इसके फाउंडर थे। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, यूएस के अंदर। रेमन लेगोर्टा जो है चेयरमैन और CEO है। ये देखिए पेप्सिको कंपनी का लोगो, लोगो भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बीएसएनएल जो अपनी कंपनी है, भारत संचार निगम लिमिटेड कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? इसके CEO है वर्तमान में प्रवीण कुमार पुरवार, ठीक है, प्रवीण कुमार पुरवार, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है साथियों। देखिए यहाँ पर देख लेते हैं प्रवीण कुमार पुरवार को, ये हैं। और देखिए भारत संचार निगम लिमिटेड जो है इसका फुल फॉर्म होता है साथियों। इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 सितंबर 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। प्रवीण कुमार पुरवार जो है इसके वर्तमान में चेयरमैन और एमडी हैं, ठीक है साथियों। बीएसएनएल जो है, है ना, बीएसएनएल हिंदुस्तान बोल रहा है, ठीक है, भारत संचार निगम लिमिटेड ये बहुत पुरानी कंपनी है। आपको पता होगा जब आपने पहला मोबाइल फ़ोन आपके घर में आया होगा तो बीएसएनएल का ही मुझे लगता है सिम आप लोग यूज़ करते रहे होंगे। कितने स्टूडेंट हैं जो बीएसएनएल की सिम सबसे पहला यूज़ किया था आपके घर में जब फ़ोन आया था, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, ठीक है प्यारे साथियों। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है दोस्तों, मास्टर कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? मास्टर कार्ड कंपनी के वर्तमान में CEO है दोस्तों अजय पाल सिंह बग्गा। कौन है? अजय पाल सिंह बग्गा जो है वर्तमान में मास्टर कार्ड कंपनी के CEO हैं प्यारे साथियों। ये हैं अजय पाल सिंह बग्गा, ठीक है। देखिए मास्टर कार्ड का ये है लोगो, जो आप लोग एटीएम यूज करते हैं दोस्तों, उसमें जो सर्विस देती है कंपनी मास्टर कार्ड कंपनी, उसकी बात हो रही है। इसकी स्थापना हुई थी 1966 के अंदर। ये न्यूयॉर्क की कंपनी है। कहाँ की है? न्यूयॉर्क कंपनी है। इसका आप ये लोगो देख सकते हैं। अजय बग्गा जो हैं इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं। दोस्तों ये जो कंपनियां मैं बता रहा हूँ, जितने भी भारतीय या अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं, अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां, उसका पूछ लेता है किस देश की हैं, है ना, तो आपको कंट्री जरूर याद रखनी है कहाँ की कंपनियां हैं। तो ये न्यूयॉर्क की कंपनी है, ठीक है, ये अमेरिका की कंपनी है, सॉरी। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा संजीव मेहता है। कौन है? संजीव मेहता है वर्तमान में हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी लिमिटेड के CEO हैं, ठीक है। देखिए ये हैं दोस्तों संजीव मेहता जी, ठीक है। बताएं अगर दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी? 1933 में हुई थी। ये अपने भारत की कंपनी है, मुंबई में हेडक्वार्टर है। संजीव मेहता इसके वर्तमान में CEO हैं। लोगो आप देख सकते हैं, जितने भी आप बहुत से प्रोडक्ट, साबुन की प्रोडक्ट देखते होंगे या फिर आपका कई चीज़ें साबुन में ज़्यादातर हिंदुस्तान यूनिलीवर की साबुन जो आती है, सोप आती है, हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी बनाती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सोनी कंपनी वर्तमान में CEO कौन है? सोनी कंपनी जो आपके घर में टीवी होगी, सोनी कंपनी का आप आ, साउंड यूज करते होंगे, तो सोनी कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथी? हुए हैं केंचिरो योशिदा, ठीक है। केंचिरो योशिदा वर्तमान में CEO हैं, ये फोटो में आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सोनी ग्रुप कॉरपोरेशन की बात करें तो 7 मई 1946 के अंदर इस, इसका स्थापना हुआ था। सोनी का लोगो यही है और इसके जो फाउंडर थे वो थे मसरुआ लुका और एकियो मोरिटा, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर ये कहाँ की कंपनी है दोस्तों? जापान की कंपनी है सोनी कंपनी साथियों, ठीक है। और इसके जो CEO हैं केनचिरो येसुडा वर्तमान CEO प्रेसिडेंट हैं इसके, ठीक है, चेयरमैन, प्रेसिडेंट और CEO, ठीक है साथियों। चलिए सोनी ग्रुप के बारे में आपको याद रखना है। और दोस्तों वीडियो आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ हमारा मनोबल ज़रूर बढ़ाइए। कमेंट बॉक्स में दोस्तों प्लीज़ आप लोग बताइएगा कि आपको हमारा प्रयास कैसा लगा। आपके एक मनोबल से, आपके एक जो है कमेंट से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्लीज़ तुरंत अभी कमेंट करेंगे, हमें मोटिवेट ज़रूर करेंगे, ठीक है। चलिए सैमसंग कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? सैमसंग कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? ये हैं ये तीनों, किम ह्यून सुक, कोह डोंगजीन, किम की नाम। ये कैसा नाम है भाई साहब, तो ये आप लोग याद रखिएगा। सैमसंग कंपनी के वर्तमान में CEO ये हैं। देखिए तीनों की आप फोटो देख लीजिए, किम ह्यून सुंग, कौन डोंग जीन, किम की नाम, ये तीनों जो हैं CEO. ऐसा लग रहा है मैं चाइनीज़ बोल रहा हूँ, ठीक है। साउथ कोरिया की कंपनी है दोस्तों, कहाँ की है? साउथ कोरिया की कंपनी है सैमसंग। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है सैमसंग किस देश की कंपनी है? सैमसंग है साउथ कोरिया की। इसके जो योंग सोंग प्रेसिडेंट हैं, 13 जनवरी 1969 के अंदर जो है इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है दोस्तों। सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स का आपका याद रखना है। सैमसंग के आप लोग ज़्यादातर फ़ोन भी यूज करते होंगे और टीवी भी यूज करते होंगे, साउंड भी यूज करते होंगे, एसी भी यूज करते होंगे, है ना। सैमसंग कंपनी के हेडफोन भी यूज करते होंगे। तो सारे जो है प्रोडक्ट ये इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट बनाती है। नोकिया कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? किस किस ने किस किस का पहला फ़ोन नोकिया फ़ोन था? मेरा तो पहला फ़ोन नोकिया ही था, आप लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। नोकिया का पहला फ़ोन था मेरा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पेक्का लुंडमार्क। ये हैं जो हैं नोकिया कंपनी के वर्तमान में CEO. ये कहाँ की कंपनी है ये देखिए आप पेक्का जी को, और इसके कंपनी कहाँ की है? फिनलैंड की कंपनी है ये, ठीक है। नोकिया का लोगो देख सकते हैं, लेकिन बेचारी नोकिया जो है समय के साथ अपडेट नहीं हो पाई, तो ये बेचारी मार्केट से बाहर हो गई है। लेकिन इसने ही भारत में जो है फ़ोन क्रांति, मतलब कहें कि भारत में अगर फ़ोन सबसे पहला किसी ने यूज किया होगा तो I think मुझे लगता है 95% लोग नोकिया का ही पहला फ़ोन यूज किए होंगे, ठीक है। नोकिया के फ़ोन के साथ बीएसएनएल के सिम।
तो नोकिया कनेक्टिंग पीपल, वो जो दो हाथ मिलाता था, वो जो फ़ोन ऑन करते ही आप सबको याद होगा, मुझे भी याद है मेरा पहला नोकिया का फ़ोन बहुत अच्छा फ़ोन था, आज भी मैं उसको रखा हूँ दोस्तों। आप लोग रखे हैं क्या आपका पहला फ़ोन? पहला फ़ोन मैं बिल्कुल बहुत है जो है सहेज के रखा हूँ मैं। चलिए इसका देखिए स्थापना कब हुई थी, बारह मई अठारह सौ पैंसठ की स्थापना हुई थी इसकी। कि इसके जो है पेक्का लुंडमार्क जो है ये प्रेसिडेंट और CEO हैं, ठीक है। चलिए आप लोग बोलते हो कि सर आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं, अरे दोस्तों आप लोगों से बात कर लेते हैं, हमें अच्छा लगता है, आप हमारे स्टूडेंट ही तो हो, है ना, आपसे बात करके मुझे अच्छा लगता है इसलिए बात कर लेता हूँ, इसलिए बुरा मत मानना यार, बुरा लग भी रहा है तो प्लीज़ सॉरी, माफ़ कर देना, ठीक है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एचपी कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? एचपी कंपनी के वर्तमान में CEO है दोस्तों डियोन वेस्लर। कौन है? डियोन वेस्लर है वर्तमान में एचपी कंपनी के CEO, ठीक है। चलिए ये देखिए एचपी का फुल फॉर्म क्या होता है, हेवलेट पैकार्ड, ठीक है, हेवलेट पैकार्ड इसका फुल फॉर्म होता है एचपी का। स्थापना हुई थी दो जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में स्थापना हुई थी। फाउंडर की बात करें तो विल हेवलेट और डेविड पैकार्ड इसके फाउंडर थे। हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया, यूएस की ये कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है, ठीक है साथियों, ठीक है। चलिए तो ये है एचपी का लोगो। देखिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग अभी तक लाइक नहीं किए हो यार, प्लीज़ लाइक ठोको ना जल्दी से, लाइक ठोक के मोटिवेट करो और यार शेयर कर दो एक वीडियो को प्लीज़। इस वीडियो में देखिए मेहनत लगती है यार, आप लोग जितना शेयर करोगे लाइक करोगे ना हमको अच्छा लगेगा। कंजूसी मत करो, पैसे नहीं लगते साथियों, ठीक है। अब आप बोल रहे होगे सर फिर से बार बार बोल रहे हैं, अरे यार चलो कोई बात नहीं। एयरटेल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? एयरटेल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों गोपाल वित्तल जो है एयरटेल कंपनी के वर्तमान में CEO हैं, ठीक है। गोपाल वित्तल बेचारी ये कंपनी भी जो है काफ़ी जो है डूबने के कगार पर है। जो अपने अंबानी साहब हैं उन्होंने इस बड़ी बड़ी कंपनी इन्होंने, हालांकि ये लोग लूटे भी बहुत हैं दोस्तों, एयरटेल हो गई, आइडिया हो गई, बहुत लूटा है भाई साहब इन लोगों ने। जब से जियो आया है तो बेहतरीन इंटरनेट दिया था, हालांकि अब जियो का रेट भी हाई हो गया, लेकिन इन लोगों ने बिल्कुल एक तरफा वो करके रखा था, है ना। याद है ना आप लोगों को जब एक जी बी इंटरनेट ये लोग मात्र तीन तीन चार चार सौ रुपये में देते थे, वो भी एक महीने के लिए, ठीक है। चलो खैर कोई बात नहीं, मैं तो चाहता हूँ सारी कंपनियाँ आगे बढ़ें, ऐसा नहीं है। चलिए तो एयरटेल का लोगो ये देख सकते हैं आप। इसकी स्थापना हुई थी सात जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को। सुनील भारती मित्तल जो थे इसके फाउंडर थे। हेडक्वार्टर था नई दिल्ली, इंडिया के अंदर है। गोपाल मित्तल एमडी और CEO हैं, ठीक है। तो एयरटेल के बारे में अपन ने देख लिया है। एयरटेल की सिम, हालांकि इसका नेटवर्क और इंटरनेट कनेक्शन बहुत अच्छा है, इंटरनेट स्पीड बहुत मिलती है जिन लोग एयरटेल यूज़ करते होंगे, तो मैं तो हालांकि एयरटेल भी यूज़ करता हूँ। चलिए वोडाफोन आइडिया का नया नाम जो बन गया वी, कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? वोडाफोन और आइडिया दोनों मिलकर वी बन गई हैं। इस कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? रविंद्र टक्कर है। कौन है? रविंद्र टक्कर, ठीक है।
तो ये आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें रविंद्र टक्कर साहब, और ये देखिए वी का नया लोगो है, ये वोडाफोन है, ये आइडिया है, ठीक है। तो इसका जो देखिए स्थापना हुई थी 31 अगस्त 2018 को, ये दोनों कंपनियों की बात कर रहा हूँ जब ये दोनों ज्वाइंट हो गई थी, ठीक है। हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर, ठीक है, और रजिस्टर्ड जो है वो है गांधी नगर के अंदर, ठीक है। रविंद्र टक्कर जो है वर्तमान में इसके CEO हैं। चलिए टीसीएस कंपनी के यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राजेश गोपीनाथ जो है साथियों वो है टीसीएस कंपनी के CEO हैं, ठीक है। और ये हैं देखिए राजेश गोपीनाथ जी। और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का फुल फॉर्म होता है टाटा कंसल्टेंसी, या आप इसका लोगो देख सकते हैं। स्थापना हुई थी प्यारे दोस्तों 1968 में, टाटा सन्स इसके फाउंडर थे। हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। राजेश गोपीनाथ जो है वो एमडी और CEO हैं, ठीक है साथियों। चलिए इन्फोसिस कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है प्यारे दोस्तों? इन्फोसिस कंपनी के वर्तमान में CEO हैं दोस्तों सलिल पारेख। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सलिल पारेख जी को आप देख सकते हैं। ये है दोस्तों देखिए इन्फोसिस का स्थापना हुई थी 2 जुलाई 1981 को। इसका देखिए लोगो आप देखिएगा। फाउंडर दोस्तों एन नारायण मूर्ति जी, ठीक है। फाउंडर जरूर पूछता है, इसका हेडक्वार्टर पूछ लेता है, बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। की पॉपुलर जो इसके देखिए वर्तमान एमडी और CEO हैं सलील परेख जी, एमडी CEO हैं किसके? इन्फोसिस कंपनी के प्यारे साथियों। चलिए अगला क्वेश्चन है, वॉलमार्ट इंडिया कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? वॉलमार्ट इंडिया के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? समीर अग्रवाल, ठीक है। समीर अग्रवाल जो है वॉलमार्ट कंपनी के वर्तमान में CEO हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए ये हैं समीर अग्रवाल वॉलमार्ट कंपनी के। और वॉलमार्ट ये दोस्तों अमेरिकन कंपनी है, ठीक है। इसकी स्थापना 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को हुई थी। सैम वॉल्टन जो इसके फाउंडर हैं, ठीक है। वॉलमार्ट का ये लोगो देख सकते हैं आप। चलिए अल्फ़ाबेट गूगल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? अल्फ़ाबेट ये एक अलग कंपनी है जो अभी बनी है, सुंदर पिचाई है इसके वर्तमान में, ठीक है। और देखिए दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर हम इसके ये फोटो देख सकते हैं सुंदर पिचाई की, ये भी जो है अपने भारतीय मूल के हैं। ये भी अपने भारत के लिए गौरव की बात है कि विदेशों में जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उस पर कब्जा किसका, अपने भारतीयों का यार, हम हिंदुस्तानियों का है। तो इस बात पे तो एक लाइक तो बनता है, ठीक है। चलिए स्थापना कब हुई थी? 2 अक्टूबर 2015 को इसकी स्थापना हुई थी अल्फ़ाबेट की। लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन थे। कैलिफोर्निया के अंदर, अमेरिका के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। सुंदर पिचाई जो है CEO है वर्तमान में। देखिए अल्फ़ाबेट का लोगो। फिर अगला क्वेश्चन है आईबीएम कंपनी, आईबीएम कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है?
आईबीएम के वर्तमान में CEO हैं साथियों कौन? अरविंद कृष्णा है। कौन है? अरविंद कृष्णा है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ये है अरविंद कृष्णा जी की photo. IBM international business machine का, बिजनेस मशीन इसका फुल फॉर्म होता है। जून दो हज़ार, जून उन्नीस सौ ग्यारह, जून सोलह जून उन्नीस सौ ग्यारह को इसकी स्थापना हुई थी। आईबीएम का आप लोगो देखिएगा। फाउंडर थे चार्ल्स रेनलेट फील्ड, ठीक है। न्यूयॉर्क यूएस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। अरविंद कृष्णा वर्तमान में चेयरमैन और CEO हैं। अमेज़ॉन कंपनी जो कि आप लोग काफ़ी जानते होंगे अमेज़ॉन कंपनी को, इसमें ऑनलाइन आप लोग काफ़ी जो है प्रोडक्ट ऑनलाइन ऑर्डर करते होंगे अमेज़न से, है ना। इसके वर्तमान में CEO कौन है दोस्तों? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंडी जेसी वर्तमान में CEO हैं अमेज़ॉन कंपनी के, ये हैं एंडी जेसी। और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में, पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसका जो है स्थापना हुई थी। जेफ बेजोस जो कि इसके फाउंडर हैं। हेडक्वार्टर है दोस्तों वॉशिंगटन डीसी यूएस के अंदर है। और इसके जो वर्तमान में देखिए प्रेसिडेंट और CEO है एंडी जेसी। अमेज़ॉन कंपनी, ठीक है, अमेज़ॉन कंपनी का देखिए जो ये वाला एरो है ना, इसका मतलब आपको पता है क्या? ये जो एरो है ये वाला, इसका मतलब पता है क्या होता है? ए टू जेड, इनका मतलब है ए टू जेड ये चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, मतलब ऐसा ही कुछ है, मुझे भी पूरा कंफर्म नहीं, लेकिन ए जेड ये जो एरो यहाँ से यहाँ तक गया है ना, इसका मतलब ए टू जेड चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, इनका इस लोगों का मतलब है ए जेड का मतलब, ठीक है। बाकी अमेज़ॉन तो एक पूरा जंगल ही आपको पता है, ठीक है। फ्लिपकार्ट कंपनी की बात करें तो CEO कौन है? आप लोग फ्लिपकार्ट कंपनी से भी बहुत ऑर्डर करते हैं ऑनलाइन सामान, है ना। फ्लिपकार्ट के वर्तमान में CEO जान लेते हैं कौन है। कल्याण कृष्णमूर्ति जो है वर्तमान में फ्लिपकार्ट कंपनी के CEO हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों इसकी बात करें तो ये है कल्याण कृष्णमूर्ति। और देखिए इसकी स्थापना 2007 में हुई थी दोस्तों। ये है फ्लिपकार्ट का लोगो, आप लोगों को तो पहचानते ही होंगे। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में, कर्नाटका में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। फाउंडर हैं सचिन बंसल और बिन्नी बंसल, और कल्याण कृष्णमूर्ति इसके वर्तमान में CEO हैं। देखिए जो बैकग्राउंड में आपको एक लोगो दिख रहा है ना, ये अपने अपने Online Study Point कंपनी का लोगो, इसको मत भूलना आप लोग। आप लोगों का प्यार सपोर्ट है, ठीक है। ये है लोगो, और इसके जो CEO हैं वर्तमान में वो हैं उदित सर। कौन? जो मैं क्लास ले रहा हूँ वही है इसके CEO, ठीक है। इस कंपनी की स्थापना कब हुई थी? 2017 में मैंने किया था इसकी स्थापना, कब? 22 अगस्त को, ठीक है। चलिए, हालांकि एक मजाक था, आप लोगों का सब प्रेम है, प्यार है, सपोर्ट है, दुआ है, है ना, आशीर्वाद है प्यारे मेरे जितने साथी हैं बड़े छोटे, ठीक है भाई, जो भी आप गुरु मानते हो, चलिए बुरा मत मानना यार, है ना। ईबे कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है प्यारे साथी? ईबे कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? ये है दोस्तों जैमी इयानोन। कौन है? जैमी इयानोन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना अपना। देखिए ये Online Study Point का अपना लोगो है, ठीक है। चलिए तो ये देखिए ईबे की बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना हुई थी तीन सितंबर को, और फाउंडर थे पीरियर ओमियाड। हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएस में। ये ईबे का लोगो है। जैमी लेनियान जो है इसके प्रेसिडेंट और CEO है वर्तमान में। कुछ इंग्लिश में जो नाम है वो बड़ा टफ है, लेते नहीं बन रहा, इसलिए आप लोग जो है थोड़ा सा वो मुझे गाली मत देना, ठीक है।
स्नैपडील कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? स्नैपडील कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? कई बच्चे गाली भी दे देते हैं, मतलब क्या ही बोलूँ, टीचर को गाली दे देते हैं, डीमोटिवेट करते हैं कई बच्चे। खैर वो बच्चे पढ़ने लिखने वाले हैं, लेकिन मेरे कितने भी अच्छे स्टूडेंट हैं जो बहुत मोटिवेट करते हैं, तारीफ़ करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, चलिए खैर कोई नहीं। स्नैपडील कंपनी के वर्तमान में CEO दोस्तों कुणाल बहल। कौन है? कुणाल बहल। देखिए दोस्तों स्नैपडील के ये कुणाल बहल जी हैं, काफ़ी स्मार्ट लग रहे हैं। स्नैपडील प्राइवेट लिमिटेड इसके जो स्थापना हुई थी 2010 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर, फाउंडर है कुणाल बहल, रोहित बंसल और कुणाल बहल CEO हैं। स्नैपडील का ये आप देख सकते हैं लोगो। दोस्तों अगर यहाँ तक आपको वीडियो पसंद आई है ना तो लाइक कर दो यार, लाइक कर दो, शेयर कर दो, बार बार बोलूँगा क्योंकि आपके लिए पूरा फ्री कंटेंट है, मेहनत लगती है, है ना। तो यूट्यूब जहाँ से आप पढ़ रहे हैं इसके बारे में आपको तो पता ही होगा, नहीं पता है चलिए बता देते हैं साथी। यूट्यूब कंपनी के CEO कौन हैं ये जानना बेहद ज़रूरी है। ये हैं सुजान वेजिस्की, ठीक है, सुजान वेजिस्की। और देखिए ये आप देख सकते हैं ये सुजान वेजिस्की को, ठीक है, ये हैं सुजान वेजिस्की, CEO हैं ये वर्तमान में। यूट्यूब का लोगो तो आपको बिल्कुल याद ही होगा। ये हैं फाउंडर, इसकी स्थापना हुई थी 2005 के अंदर यूट्यूब कंपनी की स्थापना हुई थी। आज इन्होंने कितना अच्छा काम किया है, हर बच्चा जो है घर बैठे एजुकेशन ले रहा है, है ना। हेडक्वार्टर इसका यूएस की कंपनी है और इसके जो फाउंडर थे वो थे चैड हेरली, स्टीव चेन और जावेद करीम। वर्तमान में CEO कौन है? सुजान वेजिस्की। ठीक है साथियों, चलिए OLX इंडिया कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है प्यारे साथी? इसका राइट आंसर हो जाएगा गौतम ठक्कर हैं OLX कंपनी के CEO। ठीक है, चलिए ये देखिए फोटो में आप गौतम ठक्कर जी को, OLX की बात हो गई। अलीबाबा कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? अलीबाबा के वर्तमान में CEO हैं डेनियल झांग, ठीक है, डेनियल हैं। और ये फोटो में आप देख सकते हैं इनको, ठीक है। और देखिए अलीबाबा जो है ये इसकी स्थापना हुई थी 1999 में। अलीबाबा ग्रुप इसका आप फोटो देख, चाइनीज़ कंपनी है और जैक मा जो इसके फाउंडर हैं और जॉर्ज टाउन और कैमन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जॉर्ज टाउन आइसलैंड के अंदर, ठीक है। डेनियल झांग जो है इसके वर्तमान में CEO हैं, ठीक है। चलिए फेसबुक कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? फेसबुक के जो कि आपके जीवन का हिस्सा बन चुका है, कई बच्चे तो पढ़ते लिखते नहीं है, पूरा दिन फेसबुक पर ही पड़े रहते हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ाई भी करते हैं, कुछ उन बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ। फेसबुक तो देखिए बहुत टाइम बर्बाद करता है। मार्क जुकरबर्ग जी ने एक ऐसी दुनिया बना दी है कि क्या ही कहूँ, कोई निकल ही नहीं पा रहा है वहाँ से बाहर, बस उसी के अंदर लगे रहते हैं लोग बाग। चलिए ये देखिए फेसबुक के जो हैं वर्तमान में ये मार्क जुकरबर्ग जी हैं। हालांकि इन्होंने अच्छा भी किया, पूरी दुनिया को कनेक्ट कर दिया एक जगह पर, लेकिन इसका मिसयूज ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। 2004 में ये जो है इन्होंने इस फेसबुक को बनाया था और इसके फाउंडर भी यही हैं, यूएस के हैं, अमेरिकी हैं। अमेरिकी लोगों के अंदर कितना टैलेंट होता है, कितनी सारी कंपनियां, सारी अमेरिकी कंपनियां हैं।
मार्क जुकरबर्ग CEO भी हैं वर्तमान में, है ना। ट्विटर कंपनी के वर्तमान CEO कौन है? ट्विटर, इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए जैक जो डोर्सी जो है ट्विटर कंपनी के वर्तमान में CEO हैं, ठीक है। ये देखिए जैक डोर्सी को, और देखिए इसकी स्थापना हुई थी मार्च 2006 के अंदर, 21 मार्च को। ये भी अमेरिकन कंपनी है दोस्तों। जैक डोर्सी इसके फाउंडर और CEO भी हैं। ये देखिए एक उड़ती हुई चिड़िया ट्विटर, ठीक है। व्हाट्सएप कंपनी, व्हाट्सएप के वर्तमान में CEO कौन है? व्हाट्सएप तो आप लोग डेली यूज करते होंगे, है ना, दिन भर। व्हाट्सएप कंपनी के CEO कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा विल कैथकार्ट। कौन है? विल कैथकार्ट जो है इसके CEO हैं। और ये देखिए विल कैथकार्ट को देख लीजिए, यही जो है पूरा एग्जीक्यूट करते हैं पूरे व्हाट्सएप कंपनी को, है ना। और इंस्टाग्राम भी आप लोग बहुत यूज करते हैं। इंस्टाग्राम के वर्तमान में CEO कौन है? ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एडम मोसेरी है, ठीक है, एडम मोसेरी। इंस्टाग्राम को लोगो तो आपको पता ही होगा, ये हैं इंस्टाग्राम के CEO। विप्रो कंपनी के CEO कौन है वर्तमान में? इसकी राइट आंसर हो जाएगा थियरी डेलापोर्ट, विप्रो कंपनी के वर्तमान में CEO हैं। ये देखिए ये हैं, ठीक है। और विप्रो की बात करें तो इसके जो स्थापना हुई थी 29 दिसंबर 1945 को हुई थी, और इसके जो फाउंडर थे अजीम प्रेम जी थे, ठीक है, अजीम प्रेम जी, ठीक है, ये अजीम प्रेम जी नाम है इनका। और हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर, और थियरी डेलपोर्ट जो है CEO है वर्तमान विप्रो के, ठीक है। मिंत्रा कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? मिंत्रा भी एक ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी है, ई ई बिजनेस, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंत नारायण जो है दोस्तों वर्तमान में मिंत्रा कंपनी के CEO हैं। ये देखिए अनंत नारायण को। मिंत्रा कंपनी इंडिया की है। मुकेश बंसल, विनीत सक्सेना, सुतोष लवानिया, ये जो है मिंत्रा कंपनी के फाउंडर थे। मिंत्रा का आप ये लोगो देख लीजिए, ठीक है। डेल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? डेल कंपनी के, डेल का कंप्यूटर आप लोग यूज करते होंगे ज़्यादातर, माइकल डेल, ठीक है, माइकल डेल, इन्हीं के नाम से जो है ये कंपनी है डेल। आज आपको पता चल गया जो CEO हैं माइकल डेल, इन्हीं के नाम से ये कंपनी भी है। इनका जो सर नेम है डेल है, ठीक है, ये हैं डेल साहब। तो ये देखिए डेल का फुल फॉर्म अच्छा है। आप लोग भी ऐसी कोई कंपनी बताओ, जैसे कोई अगर शर्मा हो, शर्मा कंप्यूटर, ऐसा मतलब वर्ल्ड फेमस हो जाए। कोई गुप्ता है, गुप्ता कंप्यूटर, डेल कंप्यूटर, है ना। चलिए, इसकी स्थापना हुई थी एक फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को। फाउंडर थे Michael Dell. Round Rock Texas में इसका यूएस के अंदर हेडक्वार्टर है, ठीक है। और माइकल डेल चेयरमैन और CEO हैं।
BMW, ओहो, BMW कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? इसकी कार भाई साहब बहुत महंगी आती है। किस किस का सपना है BMW में अपने माँ बाप को उसमें घुमाना, अपने माँ बाप को उसमें घुमाना, BMW कंपनी। इसका राइट आंसर हो जाएगा हेराल्ड क्रेगर, ठीक है, ये CEO है भाई साहब, ठीक है, हेराल्ड जी BMW कंपनी के। दोस्तों सपना ज़रूर देखिए यार, कलाम साहब कहते थे आपको बड़े सपने देखना चाहिए, ठीक है, और उसके लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। ऐसा नहीं कहता कि BMW ज़रूर आप लोग कर सकते हैं यार, अगर आप लोग मेहनत करेंगे, पसीना बहाएंगे, अपने लक्ष्य के बारे में पूरा दिन सोचेंगे, बिल्कुल लगे रहेंगे, तो ज़रूर ऐसा कोई भी काम नहीं इस दुनिया में जो असंभव है, ठीक है। तो BMW क्या साथियों, आप तो इससे भी बड़ी महंगी कार में चढ़ सकते हैं, ठीक है, इसलिए आप लोग छोटा सपना कभी मत देखिए। BMW का फुल फॉर्म क्या होता है भाई साहब? इसका फुल फॉर्म तो, इसका इंग्लिश पढ़ना बड़ा टफ है भाई साहब, कोशिश करता हूँ, बैरिसे मोटन वर्क, ठीक है। चलिए BMW का लोगो आप देख लीजिए, यही काफ़ी है, मुझसे इंग्लिश नहीं आ रही इसकी। ये भी कहाँ की कंपनी है दोस्तों? तो ये है जर्मनी की कंपनी है, जर्मनी की BMW कंपनी है, म्यूनिक के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और फाउंडर की बात तो आप लोग बस देख लीजिए, मैं पढ़ नहीं पाऊंगा साथियों, ठीक है। ये फाउंडर इसकी स्थापना हुई थी 7 मार्च 1916 में। अगर कोई महानुभाव इसको पढ़ सकता है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, मजाक था हालांकि। चलिए ठीक है, इंटेल कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? इंटेल प्रोसेसर जो बनाती है, पैट गिलसिंजर जो है वर्तमान में इसके CEO हैं, ठीक है। इंटेल का ये देखिए आप लोगो देख सकते हैं, आपके कंप्यूटर में ऐसा लगा होगा। जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर इसका हेडक्वार्टर स्थापना हुई थी और गॉर्डन मूरे इसके फाउंडर और रॉबर्ट नोएसे इसके फाउंडर थे। ये भी यूएस की कंपनी है और इसके पैट ग्लेनसिंजर जो है CEO हैं वर्तमान में। गूगल क्लाउड प्रमुख एशिया प्रशांत में कंपनी के वर्तमान में CEO कौन है? गूगल क्लाउड के वर्तमान में CEO कौन है साथियों? राइट आंसर हो जाएगा करण बाजवा है, ठीक है, करण बाजवा है ये, करण बाजवा जी को आप देख सकते हैं, ठीक है। गूगल कंपनी, गूगल क्लाउड की स्थापना हुई थी 2008 में, ठीक है। हार्ले डेविडसन, हार्ले डेविडसन जो कि एक बाइक कंपनी है, ये बाइक मतलब ज़्यादातर बाइक के लिए फेमस है। इसके CEO वर्तमान में कौन है साथियों? ये हैं मथेयू एस लेवाटीज, ठीक है। देखिए हार्ले डेविडसन आप देख सकते हैं, ये मोटरसाइकिल, ठीक है, ये इसका लोगो है। हार्ले डेविडसन की बाइक आप लोग देखे होंगे। 1903 में स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये भी यूएस की कंपनी है।
A T and T company के वर्तमान में CEO कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉन स्टैंकी। कौन है? जॉन स्टैंकी हैं दोस्तों, ठीक है। ये देखिए जॉन स्टैंकी को। और ए टी एंड टी इसका जो आप देख सकते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 1983 में। कब हुई थी? 1983 में इसकी स्थापना हुई थी साथियों। यूएस में ही इसका हेडक्वार्टर है। जॉन स्टेटनी CEO है वर्तमान में, ठीक है। विकीपीडिया, देखिए आपको कुछ भी सर्च करना होता है, अगर ऑथेंटिक चाहिए तो विकीपीडिया को आप सर्च करते हैं। इसके CEO वर्तमान में कौन है दोस्तों? इसके CEO है जिम्मी वेल्स। कौन है? जिम्मी वेल्स इसके वर्तमान में CEO हैं। ये हैं जिम्मी वेल्स, ठीक है। तो ये था हमारा वर्तमान में जो टॉप 44, यहाँ पर अपन ने लगभग सारी कंपनियों को कवर कर लिया है साथियों, है ना। यहाँ पर अपन ने लगभग सारी कंपनी को कवर कर लिया है, सारे के हेडक्वार्टर वगैरह, पूरी स्थापना, पूरी कब 44 कंपनी। अगर आप ये पूरा याद कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ से आपको मैं बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन जो है बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ इसको याद कर लीजिएगा। हाँ, इसका पीडीएफ फाइल अगर आपको चाहिए दोस्तों, पीडीएफ फाइल कहाँ पर मिलेगा सर? तो एप्लीकेशन आप हमारा डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर पर सर्च करके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जिनके पास है ऑलरेडी तो वो कर वहाँ पर अपलोड हो ही जाएगा ट्रेंडिंग Current Affairs के अंतर्गत। फ्री पीडीएफ में जाएंगे आप, फोल्डर बना है होम पेज में ही, फ्री पीडीएफ में जाएंगे, ट्रेंडिंग Current Affairs का टॉपिक होगा फोल्डर में, उसके अंदर आपको ये पूरा फाइल पीडीएफ और इसका जो है आपको क्विज भी आप इसको बाद में सॉल्व कर सकते हैं। क्या क्विज भी आप बाद में इसका सॉल्व कर सकते हैं उसी एप्लीकेशन पर। ऑडियो भी आप रिवीजन कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपने जो है आपके लिए मैं कितना सारा कर दिया हूँ। इसका पीडीएफ फाइल, इसका क्विज, इसका ऑडियो, सब कुछ कहाँ मिल जाएगा आपको? हमारे ऐप के अंदर। ऐप को ज़रूर इंस्टॉल कर लेंगे आप लोग। और इंस्टॉल करने के बाद आपसे एक रिक्वेस्ट है, बात मानेंगे या नहीं तभी बताऊंगा, प्लीज़ 5 स्टार रेट ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। 5 स्टार जो है रेटिंग ज़रूर दीजिएगा। 5 स्टार रेटिंग, स्टार कैसे बनाते हैं मुझे भूल गया, तो 5 स्टार रेटिंग ज़रूर दीजिएगा साथियों। आखिर बन गया ऐसे, 5 स्टार रेटिंग ज़रूर दीजिएगा क्योंकि बहुत मेहनत लगती है प्यारे साथी। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग स्टार, अ, रेटिंग भी देंगे। ऐप भी डाउनलोड करके यहाँ पे आपको डेली सारी जो है सब कुछ यहाँ मिल जाएगा एक जगह हमारे ऐप पर। और वीडियो कैसा लगा ये तो आप हमें मोटिवेट ज़रूर करके जाइएगा, और लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर ही देना, फटाफट से शेयर कर ही देना, ठीक है। और देखिए भगवान से मैं यही प्रार्थना करता हूँ तो आप लोग जल्दी से एग्ज़ाम क्रैक करिए, आपकी नौकरी लग जाए, अपने माता-पिता का नाम रोशन करें, अपने समाज का, देश का नाम रोशन करें। मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं हैं आपको। ऐसी डेली मैं वीडियोज़ लेकर आता हूं। मैं हूं उदित गुप्ता और विदा लेता हूं आज अभी आप यहां से। कल, कल मिलते हैं किसी और एक नए टॉपिक के साथ। कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा नया टॉपिक चाहिए, ठीक है। आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, मुस्कुराते रहिए हमेशा। और मिलते हैं, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।